समझ आ गया? symmetrical का मतलब जैसे अगर हम काट रहें किसी भी axis के along और वो दो हिस्सों में, बराबर हिस्सों में कट जा रही है तो उसे कहा जाएगा? symmetrical है बात समझ गया? तो जो point है वो यह है कि अगर कोई body हमारी x axis के about symmetrical है अगर कोई body हमारी x axis के about symmetrical है तो X center of mass ही निकालना है Y नहीं निकालना है Y axis की about symmetrical है तो Y center of mass निकालना है X नहीं निकालना अगर दोनों की about symmetrical है तो दोनों निकालना है और दोनों की about symmetrical नहीं है तो भी दोनों निकालना है समझ दो क्या कहना चाहरे है मतलब मजाग नहीं है सक्ची है X-axis के about symmetrical तो सिफ X component निकाला जाएगा center of mass का Y वाला नहीं निकाला जाएगा Y-axis के about symmetrical तो Y component निकालेंगे X component नहीं निकालेंगे मतलब वो 0 ही होगा अगर दोनों के about symmetrical है तो तो दोनों निकालेंगे और अगर दोनों के about symmetrical नहीं है तब भी दोनों निकालेंगे, मैं तुम्हें कुछ एल्फावेट्स दिखा रहा हूँ जो सिमेट्री वाली जो प्रॉब्लम्स हैं उसमें आएंगी तुम्हारे काम में आएंगे तुम्हें यह बताना पड़ेगा? क्या चीज? भागे यहां से, दो महीने से लिखा हुआ है सुनो जरा, जैसे मेरे पास में यहाँ पर, एक लैटर है थोड़ा सा स्पीड में तुम लोग अपने इसाब से समझ लेना कि बनाना क्या चाह रहा हूँ और उसको यह मान के चलना कि यह सिमेट्री बना रहा हूँ मेरे बनाने में थोड़ा सा स्पीड है असलिए ऐसा लग रहा है तुम लोग धंग से देखना जैसा भी है समझ जो और भी बना सकते है पूरे जैट तक बना सकते है तुमसे तो तेजी हूँ मैं इन मामलों में तुमसे अगर बन बाऊँगा तो एक ना बनेगा तुमसे सुनो एक को अगर मैं y-axis में काटू y-axis में काटू तो symmetrical है x-axis में है तो यहाँ पर a के लिए अपना को क्या निकालना पढ़ेगा सिफ b-वाले में देखो x-axis में यह बरावर से कट जागा तो x-center of mass c-वाले में बोलो x-center of mass अरे हाँ याँ ना d-वाले में x-center of mass e-वाले में x-center of mass f-वाले में दोनो नहीं है तो क्या निकालना पढ़ेगा x भी निकालना पढ़ेगा और y-वाले में दोनों नहीं है x-center of mass भी निकालना पढ़ेगा और y-center of mass भी निकालना पढ़ेगा h बोलो दोनों के x के भी और y के भी दोनों के about symmetrical है यानि के x-center of mass और y-center of mass i बोलो दोनों के about है समझ में आया alphabet में खेल समझ में आया तो कहां कौन से निकालना ये समझ आ गया तो आज के लिए बस इत्ता ही कल का क्लास इसका लास्ट होगा और सारे के सारे निमेरिकल जो भी रह गये है वो निप्टा डालो इसके सेंटर अफ मास्ट का लास्ट होगा फिर उसके बाद कोलिजन भी है अपना कोलिजन और मुमेंटम गंजर्वेशन भी है तो आज के लिए बस इत्ता ही मिलते हैं अगले कलास में तब तक के लिए धन्यवाद